अच्छा, यहाँ पे त्रेता युग में जैसे रामायण और महाभारत में अब नागों का भी रोल हम बहुत देखने को मिलता है कि शेष नाग लक्ष्मण बनकर आते हैं, और अगर हम द्वापर युग में जाएं तो श्री कृष्ण कालिया नाग है उसके साथ, और, और विष्णु अपने आप में शेष नाग की सैया में सोते हैं, ठीक है।
बिल्कुल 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 बिल्कुल। हाँ हाँ।
तो ये नागों की कोई स्टोरी आपको पुराणों में मिलती है?
नागों की बहुत कहानियां हैं। एक जो बहुत इंटरेस्टिंग कहानी है कि नागों की जो माता थी उनका नाम था कड्रू और उनकी एक बहन थी विनाता।
हम्म। हम्म।
विनाता के कोई बच्चे नहीं होते थे, तो विनाता को बहुत दुख होता था। तो विनाता को ब्रह्मा ने दो अंडे दिए कि तुम्हारे बेटे यहाँ से निकलेंगे, तो जब तक ये अंडा फूटेगा तुम वेट करो, पेशेंस रखो।
हम्म।
अब विनाता रोज़ अंडों को देखती थी, कुछ निकल ही नहीं रहा था। ऊपर से कड्रू के हज़ार नाग वाले पुत्र थे, तो उसको बहुत जेलेसी होती थी अपने बच्चों से। तो उसने एक अंडा क्या किया, उसने इम्पेशंस में खुद ही फोड़ दिया। तो वहाँ से एक हाफ फॉर्म्ड लड़का निकला। उसने कहा कि तुमने तुमने वेट नहीं किया मेरे लिए और मेरी तुम्हारी वजह से मेरा शरीर हमेशा आधा ही रहेगा, तो मैं तुम्हें श्राप देता हूँ कि जब तक तुम, अगर तुम इस अंडे तक को वेट नहीं करोगी तो तुम्हें कभी कोई बेटा नहीं मिलेगा।
हम्म।
ये कह के वो चला गया, वो नदी बन गया। इस अंडे के लिए वो वेट करती रही करती रही, फाइनली एक दिन वहां से गरुड़ निकले।
ओके।
तो गरुड़ और नाग जो एक्चुअली एनिमीज हैं, ये दो एक दो बहनों के बच्चे हैं, वहां से निकले गरुड़।
हम्म।
तो ये एक बहुत इंटरेस्टिंग कहानी है। फिर आगे चलकर और एक कहानी है कि विनाता और कड्रू के बीच एक बेट हुआ कि जब सागर का मंथन हुआ तो उसमें से एक घोड़ा निकला उच्चैश्रवा, जो बहुत देखने बहुत सफ़ेद, बिल्कुल सफ़ेद होता था।
हम्म। हम्म।
तो दोनों बहनें उसको देख रही थी बहुत दूर से। तो कड्रू ने कहा कि बहुत अच्छा है, लेकिन उसका उसकी जो उसका जो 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 पूंछ है वो काली है। विनाता कहा बिल्कुल नहीं, पूंछ भी बिल्कुल सफ़ेद है। तो दोनों में ठन गई कि सही कौन है। तो दोनों ने बेट किया कि अच्छा चलो हम पास से देखते हैं और जो सही निकलेगा कल हम जाके देखेंगे, और जो सही निकलेगा उसे दूसरे का दास बन के रहना पड़ेगा। तो जब ये लोग वापस घर गए तो कड्रू के बच्चों ने बोला कि आपने गलत बोला है, उसका जो जो पूंछ है वो एक्चुअली सफ़ेद है, काला नहीं है, तो कल आप हार जाएंगी बैठ। तो कड्रू ने अपने बच्चों से कहा कि एक काम करो, तुम सब नाग हो ना, कल सुबह जब मैं जाऊंगी विनाता के साथ उससे पहले तुम पूंछ के चारों तरफ लिपट जाना ताकि वो काला ही लगे और मैं जीत जाऊंगी। तो मान गए। तो जब दोनों बहनें गईं तो पूंछ काला दिखा, तो फिर विनाता मान गई कि भाई मैं गलत थी, तो वो फिर कड्रू की दास बन गई। और जब गरुड़ पैदा हुए उस अंडे से, पैदा होने के बाद उन्होंने अपने माता को छुड़वाया वहां से लेके। तो ये बहुत इंटरेस्टिंग कहानी है नागों के और गरुड़ की वजह से, जो शुरू से ही उनकी एनिमिटी है वो इसी वजह से।
हम्म। हम्म। तो जैसे गरुड़ पुराण भी है, आपने पढ़ा है गरुड़ पुराण?
हाँ, नहीं गरुड़ पुराण नहीं पढ़ा मैंने।
गरुड़ पुराण में कहा जाता है कि काफ़ी रहस्यमयी है और उसमें काफ़ी सजाओं के बारे में लिखे, जो एक अपरिचित मूवी आई थी उसमें जो सजाएं दिखाई एक्चुअल में वो कुंभी पाकम है, ये सारी चीज़ें गरुड़ पुराण में लिखी गई, कृमि कृमि भोजनम, तो ये सारी चीज़ें गरुड़ पुराण से ही उठाई गई थी वहाँ पर।
हाँ हाँ, सजाओं के बारे में है बिल्कुल। हाँ हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। कुंभी पाकम है, क्रीमी भोजनम है, हाँ बहुत सारी। <laughs> गरुड़ पुराण में बिल्कुल बिल्कुल।
और गरुड़ की एक बड़ी इंटरेस्टिंग कथा है जो कि ये समझाती है कि जो होना है वो होके रहेगा। जैसे हमारे ज्योतिष में भी ये बोला जाता है कि जो इवेंट कुंडली प्रेडिक्ट कर रही है कि आपका एक्सीडेंट अगर लेस सपोज होना है तो ये होकर रहेगा, ठीक है, आप उसके लिए उल्टे खड़े हो जाओ या कितने भी उपाय कर लो, आप उस इवेंट को से को संवार सकते हो।
हम्म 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 हम्म। हम्म हम्म। जी। हम्म।
यानी कि लेट्स सपोज आपका बहुत भयंकर एक्सीडेंट होना था तो अब वो छोटे में कन्वर्ट हो जाएगा, बट वो इवेंट उस समय पे होगा ज़रूर।
अच्छा, अच्छा।
इवेंट बदल नहीं सकते, उसे रोक नहीं सकते।
अच्छा।
एक बार की बात ऐसी है कि विष्णु भगवान गरुड़ जी के साथ शिव जी से मिलने जाते हैं और वहाँ पर एक महफिल सी सजी होती है, बाकी सभी देवी देवता भी आए होते हैं, यमराज भी आए होते हैं। यमराज बड़ी देर से टुकटुकी लगाकर एक पक्षी को देख रहे होते हैं। तो गरुड़ को लगता है यमराज इसको देख रहे हैं, इसका मतलब आज इस पक्षी की मौत है।
हम्म। हम्म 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 हम्म।
अब गरुड़ being a bird, king of bird, उन्हें लगता है कि मेरे रहते हुए मेरी बर्ड को कोई कैसे नुकसान पहुंचा सकता है।
hmm. हम्म। हाँ, हाँ, हाँ।
तो गरुड़ इधर उधर देखते हैं, उसको पक्षी को पकड़ते हैं, उसको बहुत तेज गति से उड़ते हुए दूर एक जंगल में पेड़ पे छोड़ आते हैं और फिर वापस चले आते हैं रिलैक्स होके कि आज मैंने एक पक्षी को यमराज से बचा लिया।
हम्म। अच्छा। बचा लिया। हाँ।
यमराज देखते हैं, कहते हैं थैंक यू गरुड़। कहते हैं अरे थैंक यू किस बात का थैंक यू?
हाँ।
कहते हैं मैं उस पक्षी को उतनी देर से देख रहा था और ये सोच रहा था कि इसकी मौत तो करोड़ों किलोमीटर एक पेड़ पे बैठ के एक नाग अजगर इसको चबाएगा वैसे होनी है, पर मैं सोच रहा था वहां तक पहुंचेगा कैसे, ये तो इतनी तेज उड़ नहीं पाता है, तो तुमने वो पहुंचा दिया, इसलिए थैंक यू सो मच.
<laughs> ओहो! <laughs> हाँ। कर दिया।
तो जब हम चीज़ों को बदलने की सोचते हैं तो हम बेसिकली उस इवेंट के होने का कारण बन जाते हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल। बन जाते हैं, सही बात है।
और एक मूवी आई है प्रीडेस्टिनेशन, मतलब बहुत पुरानी मूवी है, उसमें इस कॉन्सेप्ट को बहुत अच्छे से समझाया गया है, जो कि हमें गरुड़ की कथा से मिलता जुलता है कि लेट्स सपोज आप पास्ट और फ्यूचर में जा सकते हैं, तो आपको लगेगा कि आ, मेरा फ्यूचर में एक्सीडेंट हो रहा है या पास्ट में एक्सीडेंट हो रहा है, मैं जाके उसको चेंज कर देता हूँ।
हुँ। हुँ, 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 हुँ। हुँ, हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल। हाँ। हाँ। हाँ।
बेसिकली आप उस एक्सीडेंट का कारण बन जाओ।
कारण बन जाते हैं। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो ये भी हमारे जो ग्रंथ हैं, पुराण हैं, इनमें इतना साइंटिफिक है, कॉस्मोस के बारे में बताया गया है, क्वांटम फिजिक्स के बारे में बताया गया है, जिसमें बहुत सारे podcast किए किए जा सकते हैं।
सही बात है। हाँ, हाँ। बिल्कुल। बिल्कुल। बहुत चीज़ें हैं, बहुत, बहुत, बहुत।